Hello everyone, my name is Ankit Sharma, welcome back to our channel Be My Mentor. So आज हम लोग एक नया वीडियो लेके आए जिसमें हम टॉप टेन MCQs डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर वन के फिजिक्स में, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कई सारे कॉन्सेप्ट्स, कई सारे ट्रिक्स जो कि आप अपने पेपर में यूज़ करेंगे, जिससे आपका पेपर और अच्छा हो, आपका टाइम बचे और आपके मार्क्स अच्छे आए, एक्यूरेसी अच्छी हो जाए, नेगेटिव होने के चांसेस कम हो जाएं। ठीक है ना फ्रेंड्स, तो बने रहिए लास्ट तक इस वीडियो में, सारे क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व कीजिए। मेरे साथ अगर आपको कोई डाउट है तो मेरे साथ सॉल्व कीजिए, फिर भी डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जाके बताइए, और फिर भी है तो मुझे मेरा व्हाट्सएप नंबर लीजिए जो कि ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में होगा, वहाँ पे जाके अपने क्वेश्चंस को पिंग कर सकते हैं, जिसमें हम डायरेक्ट आपके तुरंत उस मोमेंट पर आंसर करने की कोशिश करते हैं, आपकी सारी क्वेरीज को उसी मोमेंट पर सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, बाकी आप लाइक कीजिए, इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन बोल रहा है which of the following is which one of the following is the unit of electric field. Electric field की क्या यूनिट होने वाली है? तो फ्रेंड्स इससे पहले मैं आपको एक फॉर्मूला बताता हूं जो आपको याद होना चाहिए, हर बच्चे को याद होना चाहिए। अगर जो भी CUET का पेपर दे रहा है जो कि ट्वेल्थ में है, it's not about CUET, CUET के बारे में ही नहीं है, ये तो एक कॉन्सेप्ट वाली बात है जो कि आपने ट्वेल्थ में सीखे हैं, जो कि आपको आने ही चाहिए। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बात की गई है, उसकी ऐसा यूनिट के बारे में। तो force is equal to, force क्या होता है, electric, E is equal to E Q, E क्या है इलेक्ट्रिक फील्ड, क्यू क्या है चार्ज। तो तो ठीक है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड को हम क्या लिख सकते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड को लिख सकते हैं force upon Q. Electric field को लिख सकते हैं हम F upon Q, F upon Q लिख सकते हैं। एफ अपॉन क्यू का मतलब हो गया, अगर फोर्स की यूनिट क्या है न्यूटन, चार्ज की यूनिट क्या है कूलम। तो फ्रेंड्स चेक करते हैं अगर इसमें ऐसी कोई यूनिट मैच कर रही है तो इसका आंसर हो जाने वाला है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप option number D is the correct है। बाकी मैंने इसमें ऑलरेडी आंसर्स नीचे मार्क कर रखे ताकि आपको ये मैंने इसलिए ताकि मैंने इसमें सॉल्यूशन नहीं दे रखा है, सिर्फ आंसर्स दे रखे हैं कि भाई आंसर ये होने वाला है, ये इसलिए ताकि आप खुद से इस वीडियो को देख के सॉल्व करें तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई डाउट ना बचे, आप उसमें अपना आंसर क्रॉस चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होने वाला है न्यूटन पर कूलम। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि देखिए मैंने अभी फिलहाल इस आंसर को छुपा दिया है, बाकी चेक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि plus three Q, Q and capital Q एक चार्ज है जिनको इन्होंने स्ट्रेट लाइन में रखा गया है। ठीक है, आप इस क्वेश्चन को पढ़िए। The three charges plus three Q, Q and capital Q is placed in a straight line with the equal separation in order to make the net force on small q, small q to be zero. तो कैपिटल क्यू की वैल्यू पूछी गई है। तो फ्रेंड्स ये काफी आसान होने वाला है। मैं हर बार बोलता हूँ जो भी क्वेश्चन में गिवन है आप उसको ड्रॉ कर लीजिए, आपकी आधी प्रॉब्लम वहीं सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स इसमें बोला है कि एक, एक स्ट्रेट लाइन है, जिसको मैंने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, ठीक है। ये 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 फ्रेंड्स ये डिस्टेंस डी है तो ये भी डिस्टेंस डी है, ठीक है। तो इसमें मैंने थ्री क्यू पॉजिटिव चार्ज रखा है, पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पे मैंने क्यू पॉजिटिव चार्ज रखा है, यहाँ पे कैपिटल क्यू। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन में ऑलरेडी बता रखा है कि plus three Q and Q ये पॉजिटिव चार्ज है, तो क्यू के बारे में बताना है ताकि इस पे नेट फोर्स क्या हो जाए, जीरो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं प्लस थ्री क्यू की, फॉर एग्जाम्पल मैं इसमें एक ट्रिक यूज करता हूँ, आप इसको प्लस क्यू, इसको थ्री थ्री क्यू को और कैपिटल क्यू को फिक्स मान लीजिए, और इसको मान लीजिए कि ये मूविंग मूवेबल है। तो हमें क्या करना है, हमें इसको रोकना है कि ये कहीं मूव ना करे इस लाइन पे, इस लाइन पे मूव ना करे। तो इसकी कैसे ये कैसे इंश्योर करेंगे, कैसे, देखिए जो नेट फोर्स लगने वाला है क्यू इस थ्री क्यू की वजह से, वो क्या होने वाला है, रिपल्सिव रिपल्सिव फोर्स, जो कि इसको इधर पुश करेगा। तो फ्रेंड्स ये इसको इधर पुश करेगा, तो हमें ये मेक श्योर करना है कि ये इधर ना जाए। तो तो यहाँ पे ये भी इसको पुश करे इधर, तो ये इसको पुश करे तो इससे क्या फील होता है, इससे क्या समझ में आता है कि ये भी नेचर वाइज पॉजिटिव होना चाहिए ताकि इसको रिपेल करे, ठीक है। अगर यहाँ पे ये नेचर वाइज निगेटिव हो गया, अगर ये नेचर वाइज निगेटिव हो गया तो ये इसको अट्रैक्ट करेगा, तो ये तो इसको और पुल करेगा, तो ये तो भग जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे ये नेचर वाइज क्या होना चाहिए, पॉजिटिव, ठीक है। ये तो हमने इंश्योर कर लिया कि नेचर कैसा होना चाहिए। अब बात करते हैं मैग्नीट्यूड की, कि ताकत कितनी लगा रहा है। ये तो मालूम पड़ेगा ताकत किधर लगानी है। अब ये पता करते हैं कि ताकत कितनी लगानी है। तो यहाँ से प्लस थ्री क्यू है, डिस्टेंस भी सेम है, क्योंकि देखिए फोर्स इज इक्वल टू क्या होता है, K Q one Q two upon R square, है ना। तो देखिए फ्रेंड्स डी कांस्टेंट है दोनों साइड, के कांस्टेंट है, क्यू वन कांस्टेंट है, डिफरेंस क्या है, यहाँ पे थ्री क्यू है, यहाँ पे कैपिटल क्यू है। तो दोनों एफ वन और एफ टू का मैग्नीट्यूड सेम करना है, तो जो क्यू टू क्यू टू वो दोनों सेम होने चाहिए। तो इससे क्या रिजल्ट निकलता है कि कैपिटल जो क्यू है वो थ्री क्यू के बराबर होना चाहिए। तो आंसर क्या हो जाने वाला है, plus three Q is the correct answer. तो ठीक है फ्रेंड्स, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए आंसर भी क्या होने वाला है, कैपिटल थ्री क्यू, ठीक है। तो अब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोल रहा है, if an uh, electric dipole is kept in a, if an electric dipole is kept in uh, in a uniform electric field then the resultant electric force on it। देखिए फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिक डायपोल कैसे बनता है, दो चार्जेस की वजह से, जो पॉजिटिव और नेगेटिव दो चार्ज होते हैं, जिनको हम डायपोल की तरह ट्रीट करते हैं, जो कि बहुत ही पास सेपरेशन पर होते हैं, पास डिस्टेंस पर होते हैं ना, तो उसको क्या मान लेते हैं, एक, एक डायपोल की तरह ट्रीट करते हैं कि जैसे ये फॉर एग्जांपल ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, इसको मैंने डायपोल ट्रीट कर लिया, ठीक है। तो इससे पूछा कि अगर एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है तो उसमें इस पे जो नेट फोर्स लगने वाला है वो कितना होने वाला है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होने वाला है जीरो। क्यों? क्योंकि क्योंकि जो डायपोल का जो चार्ज है वो प्लस माइनस, तो इससे ये जीरो हो जाने वाला है। तो आंसर क्या होने वाला है, देख चेक करते हैं क्या है।
इसमें मैंने ऑलरेडी मार्क कर रखा है, एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दे दिया, ऑलवेज जीरो। तो ऑलवेज जीरो ऑप्शन चेक करते हैं, option number A is the correct answer, always zero, ठीक है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है the number of electron taken out from a body body to produce one coulomb of charge. मतलब ये बोल रहा है कि जैसे मैं हूं तो मुझ पे से कितना चार्ज निकाला जाए जिसकी वजह से मुझ पे वन कूलम चार्ज आ जाना चाहिए, कितने इलेक्ट्रॉन निकाले जाएं जिसकी वजह से मेरे ऊपर एक कूलम चार्ज आ जाए। तो उस देखिए एक कूलम की वैल्यू कितनी होती है इन चार्ज में देखा है तो one coulomb is equal to six, sorry question पिछले वाले क्वेश्चन चलते हैं। तो फ्रेंड्स तो देखिए ये आपको याद होना चाहिए कि one coulomb is equal to six point two five into ten raise to power eighteen electrons, ठीक है। वन कूलम की वैल्यू होती है six point two five into ten raise to power eighteen electrons, ठीक है। तो हालांकि इसमें ऑलरेडी मैंने मार्क कर रखा है, ये आप तो या, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसमें कोई एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, आप इसको याद कर रखिए ऐसे के ऐसे ही, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन बोल रहा है the work done in rotating a electric dipole in an electric field. Electric field में डायपोल को रोटेट करने के लिए जो वर्क डन है उसका फॉर्मूला क्या होने वाला है। तो फ्रेंड्स ये फॉर्मूला याद रखिए, इसका डेरिवेशन के लिए आपको कोई नहीं पूछेगा, कोई नहीं पूछेगा ये डेरिवेशन आया कहां से, फॉर्मूला कैसे निकला, कैसे आपने ड्राइव किया, कुछ नहीं पूछेगा, डायरेक्ट क्वेश्चन दे देगा। देखिए फ्रेंड्स CUET में सिंपल से क्वेश्चन आने वाले हैं, पहले डिस्कस कर लेते हैं ये, उसका मैं फॉर्मूले के रिगार्डिंग आपको एक बात बताने वाला हूं, ठीक है। तो इसका आंसर होने वाला है work done W is equal to M E one minus cos theta. आप इसको ऐसे के ऐसे याद कर लीजिए, ठीक है। तो ये आपसे ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछेगा जिसमें अगर आपको थीटा थीटा पूछ लेगा बाकी सारी चीजें दे देगा, या फिर ई पूछ लेगा बाकी सारी चीजें दे देगा, या फिर वर्क डन पूछ लेगा ये सारी चीजें देखेगा। ये सिंपल सा ऐसा कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन आएगा जिसमें आपको बाकी चीजें दी होंगी, एक नहीं दी होगी, उसको निकालना होगा बाकी चीजों का यूज करके। तो ये फॉर्मूला याद रखिए, option number one is the correct answer, W is equal to M E one minus cos theta, ठीक है। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, question number six. Question number six बोला है if a sphere of body, if a sphere of body bad conductor is given a charge then it is distributed on. मतलब इन्होंने बोला कि एक स्फीयर है, फॉर एग्जांपल ये एक स्फीयर है मेरे हाथ में, इस हाथ को मेरे स्फीयर ट्रीट कर लीजिए, ये बैड कंडक्टर है और इस पे कुछ चार्ज रख दिया, तो उस चार्ज के बारे में कमेंट करना है कि वो फैल जाएगा सरफेस पे या फिर अंदर चला जाएगा या फिर नहीं जाएगा, क्या हुआ। तो ऑप्शन से चेक करते हैं कि ऑप्शन में क्या क्या बोला गया, उस तरीके से हम इसका आंसर देने वाले हैं, ठीक है। हालांकि ये तो नॉन कंडक्टर है सरफेस, जो स्फीयर है वो नॉन कंडक्टिंग है, तो, तो कुछ इफेक्ट पड़ने, जो जहां है वो वैसे ही पड़ा रहेगा, ठीक है।
तो ठीक है, तो ये सरफेस पर भी नहीं फैलेगा, तो ये गलत आंसर है, वो जहां है वैसे रहेगा, सरफेस पर भी नहीं फैलेगा, इनसाइड द सरफेस भी नहीं जाएगा, ये भी गलत answer, only inside the surface ये भी गलत आंसर। तो आंसर क्या है, नन ऑफ दिस, कहीं नहीं होने वाला भैया, वो वहीं पड़ा रहेगा, ठीक है। ये ये जैसे उस आप ऐसे बच्चे को ट्रीट कर सकते हैं जैसे कि कोई बच्चा जो नहीं पढ़ता है फिर भी बोले नंबर आ जाए, तो बच्चा क्या होगा, बैड कंडक्टर। जो बैड कंडक्टर किसका होगा, पढ़ाई का, पढ़ाई का बैड कंडक्टर, उसे पढ़ाई नहीं करनी तो पढ़ाई से दूर भागना है, तो बैड कंडक्टर। अब उसको कितना भी भर लो भाई, उसको समझ में नहीं आएगा, है ना। तो सिंपल है, ऐसा ही आप इसको अपने अपने ट्रिक्स बना सकते हैं, अपने मन में कुछ एग्जाम्पल्स दे सकते हैं कि ऐसे याद रखना है मुझे, ठीक है। ये आपकी शॉर्ट ट्रिक्स होती है, आपको याद रहती हैं। अपनी शॉर्ट ट्रिक्स बनाइए ताकि आप अच्छे से और याद कर पाए इसको। तो क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है, electric field in a cavity of a metal. Electric, अगर electric field in a cavity of metal, देखिए फ्रेंड्स इसमें कुछ स्पेसिफाई नहीं कर रखा है कि electric field in a cavity of metal, कि मेटल किस तरीके से है, सॉलिड है, अंदर से होलो है, तो हम कुछ आ, कुछ कमेंट नहीं कर सकते इस बारे में कि क्यों इलेक्ट्रिक फील्ड किस तरीके से होने वाली है। देखिए फ्रेंड्स ये कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि आपको मेटल बोल देगा, कुछ बताएगा नहीं अंदर से कि वो किस तरीके का मेटल है, जैसे कि स्फीयर बोल दिया, ठीक है, उस अंदर से बोला नहीं है कि होलो है या फिर सॉलिड है, ठीक है, कुछ पूछ लिया तो आपने उसको होलो ट्रीट कर लिया, किसी ने उसको सॉलिड ट्रीट कर लिया, ये ये कुछ दिक्कत हो जाती है अक्सर कर क्वेश्चंस में। तो आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है कि ऑप्शंस में क्या क्या दे रखा है, तो जो बेस्ट पॉसिबल आंसर है, जो बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन है वो मैच करें, मैच कराना है, ठीक है। क्योंकि अगर उसमें दे रखा होगा तो उसके होलो के हिसाब से भी दे रखा होगा, सॉलिड के हिसाब से भी दे रखा होगा, और ये भी दे रखा होगा कि बेस्ट पॉसिबल क्या है। तो कुछ बच्चे ये होल, जिसने होलो ट्रीट किया उसको होलो की तरह मार्क कर देगा, जिसने सॉलिड ट्रीट किया सॉलिड की तरह मार्क कर देगा। पर ये ट्रिक वाली चीज होती है, ईजी होंगे, आपको बहुत ईजी लगेंगी, पर वहां आप गलत कर बैठोगे, वहां निगेटिव लेके आ जाओगे। तो आंसर इसमें डी होने वाला है, नॉट नेसेसरी भी जीरो, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर एट बोल रहा है, ये देखिए याद करने वाली चीज है, ये आप इसको याद कर लीजिए, जैसे जैसे फॉर्मुलेज होते हैं ना, उनको याद ही कर लेना होता है। मेटल का डाइलेक्ट्रिक की वैल्यू क्या होती है, मेटल का dielectric value is always infinite, keep this in mind कि dielectric constant, dielectric constant of metal is always infinite, ठीक है। ये मेटल, ये मेटलिस्टिक प्रॉपर्टी है। अब आप पूछेंगे कैसे आई, भाई ये मटेरियल की प्रॉपर्टी है, ठीक है, कि उसका जो डाइलेक्ट्रिक होगा वो इनफाइनाइट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक मिनट, आगे इस पर चेक करते हैं कि कौन सा इनफाइनाइट, यानी कि इनफाइनाइट का मतलब हो गया ये सी, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन बात करें, one coulomb is equal to, one coulomb की वैल्यू पूछे इन ईएसयू। देखिए फ्रेंड्स अभी हमने अब पिछले क्वेश्चन में सॉल्व किया था कि one coulomb in terms of number of electrons, अब बात करते हैं कि इन ईएसयू में पूछा है।
अब इसमें 1 कूलम इज इक्वल टू बोल दिया क्वेश्चन में, तो अब ऑप्शन से क्लियर होगा ना वो क्या पूछना चाहता है। ईएसयू में पूछा उसने तो उसकी वैल्यू क्या हो जानी, ये भी याद रखने वाली बात है। जैसे कि कांस्टेंट की वैल्यू होती है ना जो आप याद रखनी पड़ती है आपको, वैसे ही आप याद रखिए 1 कूलम की वैल्यू। तो 1 कूलम की value, 1 coulomb, 1 C is equal to 3 into ten raise to power 9 E S U. Put this thing in your mind, याद कर लीजिए इसको, घोल के पी जाइए, कुछ भी कीजिए, क्वेश्चन इस तरीके से ही आएगा, बहुत आसान होगा। कांस्टेंट की वैल्यू पूछेगा और आपको याद नहीं होगी, आप वहां मात खा जाओगे, निगेटिव ले आओगे, और जिसने थोड़ा सा प्रैक्टिस की होगी वो आगे निकल जाएगा, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन भी याद रखने हैं, ये इजी होंगे, पर आप क्या करोगे, इजी चलते छोड़ दोगे, यार यार कर लूंगा कर लूंगा, लेकिन एट द एंड कंफ्यूजन हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, इसमें कंफ्यूजन कैसे हो सकता है, 3 into ten raise nine, thirteen into ten raise power nine, three into ten raise power ten, thirteen into ten raise power ten. अगर फॉर एग्जाम्पल किसी को 3 याद है तो वो यहाँ पे कंफ्यूज हो सकता है, यहाँ टेन रेस पावर नाइन है या टेन रेस पावर टेन है। अगर किसी को 13 याद है तो टेन रेस पावर नाइन और टेन रेस पावर टेन में कंफ्यूज हो सकता है, 3 13 में कंफ्यूज हो सकता है। तो फ्रेंड्स टिप्स पर रखिए, इन चीजों को याद रखिए, भूलना नहीं है, ताकि कुछ भी कंफ्यूजन ना हो, एकदम सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हो, ठीक है, एकदम सफेद दिखनी चाहिए, हमारे आंखों के सामने चलनी चाहिए चीजें कि हमने याद की है, हमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए उसमें, ठीक है। बाकी इसके रिगार्डिंग, अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग जो भी हमने 10 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं उनके रिगार्डिंग कोई डाउट हो या इसके अलावा भी कोई क्वेरी हो, जाके आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मेरे इंस्टाग्राम पर भी, टेलीग्राम पर भी, और व्हाट्सएप नंबर भी हमने ऑलरेडी शेयर कर रखा है आपको, वहाँ पे आप शेयर कर सकते हैं। बाकी चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस ताकि हमें इससे और मोटिवेशन मिले और वीडियोस लेके आ पाएँ। फ्रेंड्स हमें काफ़ी टाइम लगता है इन बनाने में, क्योंकि हम लोग भी कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, वहाँ से टाइम निकाल के आपके लिए वीडियो बनाते हैं। तो फ्रेंड्स लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सकता है उतना शेयर कीजिए। बाकी थैंक यू। और भी हम बहुत सारे वीडियोस लेके आने वाले हैं, और भी सब्जेक्ट पर, कॉमर्स के लिए भी लेके आने वाले हैं, बिजनेस के लिए भी लेके आने वाले हैं। बाकी बने रहिए आप। Thank you, all the best.